हेलो दोस्तों मेरे नाम है विनीत और मैं आपका स्वागत करता हूँ मेरे चैनल यू एंड मी के अंदर दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि हम हर वीडियो के मादम से आपके लिए कोई ना कोई वास्तु का उपाई बताते हैं जिससे आप अपने घर के अपने आउफिस के व आपके वास्तु दोश्तों को दूर कर सकते हैं और आप देखें कि हम हर वीडियो में आपके लिए कोई ना कोई सॉलूशन लेकर आते हैं दोस्तों सब्सक्राइब करहें कि वर्तमान समय में इंसार बहुत सारी समिशाओं का सामना करता है तो गरेलो सॉलुशन यदि हर समि तो चोटे चोटे गरेलू उपाय जानने के लिए आप मारे चैनल के सब बने रहे हमारी वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल नहीं भूले दोस्तों आज इस उपाय के मादन से हम आपको पताएंगे कि यदि इंसान बहु बेषन भी टालें थोड़ा साथ थोड़ी हुड़ा का आटा ले लेंती उनका मिला करें धीपक लगा लें उस पर मैं फिर रिपरगारा हूं दोस्तों बेषन और उड़ की इंसान इस पनार ध को अटे वो लगाए या फिर क्या आघ्टत ही होती है तो दोस्त हों बाहर से नहीं खरे पहते है तो हम घर पर जैसे गुड़ व्यारा होता है गुड़ का भोग भी लगा बहुन fan चीने व्यारा होते हैं चीने का भोग भी उनको लगा लेते हैं उनको सिंदूर अवश्य लगाएं उस दिन और हरुमान जी की दोस्तों हरुमान जी की जो पाठ है वह अवश्य करें सुन्दर काठ का पाठ कर ले आप वह अवश्य कर ले या हरुमान चारिसा का पाठ करें वह अवश्य करें सिनिवार के दिन यह दिया आप चोटे चोटो पाय करते हैं दोस्तों और जो special पान आप बनवाएंगे दोस्तों उसमें पांच चीजे अवश्य बलवाएं जैसे कथा है, गुलकंध है, सौफ है, खोपरे का बूरा है और सूमन कतरी है अगर आप यह पांच चीजों का परियोग करके special पान बनवाएंगे आप नुमान जी को अर्पित करते हैं, मीठाय का बोग लगाते हैं और आटे का दिपक चलाते हैं तो शनिवार का यह चोटा सा उपायविया आपकी हर इच्छा को पूरती कर सकता है, चाहिए आपकी इच् करने पड़ेंगे, घरेलू उपाय करने पड़ेंगे दोस्तों, तो और भी लोगों तक हमारी बात पहुचाने के लिए आप मारी वीडियो को लाइक कीजिए दोस्तों और शनिवार का उपाय आवश्य करें, हमारी चैनल को सस्क्राइब करना नहीं भूलें, आप भी सस्क् यह एग।